Hello everyone, welcome to Exam Treasury. So जितने भी ऐसे स्टूडेंट हैं जो CUET पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज के लिए MA Geography का आप लोग अप्लाई करने वाले हैं, तो इस वीडियो को पूरा देखिए। तो, अ, जो बहुत सारे लोगों का जो क्वेश्चन था कि टेस्ट सीरीज कब आएगा, तो CUET MA Geography के लिए टेस्ट सीरीज लॉन्च कर दिया गया है। लेकिन इसके साथ साथ जो है हम लोग आपको, अ, अगर आप यहाँ पे देखिएगा तो प्रीवियस पेपर्स भी प्रोवाइड किया जा रहा है और यूजीसी नेट geography का भी पेपर जो है प्रोवाइड किया जा रहा है। तो सबसे पहले अगर हम लोग देखते हैं, अ, कौन-कौन सी यूनिवर्सिटीज़ का पेपर प्रोवाइड किया जा रहा है, तो आप यहाँ पे देखिएगा BHU, Delhi University, JNU, CUET और JMI, तो इन सारी यूनिवर्सिटीज़ का भी पेपर आपको प्रोवाइड किया जा रहा है। अब देखिए क्या है कि इरिस्पेक्टिव ऑफ कौन से स्टैंडर्ड का क्वेश्चन पूछा जाता है CUET में, लेकिन एक चीज़ आप देखिएगा जो 75 जो डोमेन स्पेसिफिक क्वेश्चंस होते हैं, हर एक क्वेश्चन का अलग-अलग डिफिकल्टी लेवल होता है। तो इसीलिए हम लोग अलग-अलग यूनिवर्सिटीज़ के भी पेपर जो है आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। इससे एक चीज़ ये हो जाता है कि अगर आप, अ, बात करते हैं कि अलग-अलग, अ, जो डिफिकल्टी लेवल होता है, जिन सब में आप देखिएगा तो BHU का जो डिफिकल्टी लेवल होता है वो थोड़ा सा, अ, डिफिकल्टी लेवल अगर हम लोग तीन माने कि first, second, third, first being least difficult and third highest difficulty, तो JNU का अगर आप पेपर देखिएगा तो ये आपका हाईएस्ट डिफिकल्टी लेवल हो जाता है, हाईएस्ट हो जाता है। वहीं अगर BHU का हम लोग करते हैं तो, अ, लीस्ट डिफिकल्टी लेवल हो जाता है। DUET और JMI कहीं पे आपका वो बीच में लाई करता है। तो आप जब भी क्वेश्चन पेपर को लगाते हैं, प्रीवियस पेपर के, अ, क्वेश्चंस को जब आप अटेम्प्ट करते हैं, तो दो तीन चीज़ें क्लियर हो जाती है। एक तो type of question, type of question कि किस टाइप के टॉपिक से कैसे कैसे क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। दूसरा जो चीज़ें क्लियर हो जाती है वो है कि, अ, जब आप बहुत सारे अलग-अलग ईयर्स के पास्ट पेपर्स को सॉल्व करते हैं तो आपको एक रफ आइडिया लग जाता है इन टर्म्स ऑफ सिलेबस, क्योंकि ये सारे क्वेश्चंस आपके पोस्ट ग्रेजुएट एंट्रेंस एग्जाम के पेपर्स हैं। अब क्या है कि BHU, DU, JNU उन सबको एक में डाल दिया गया है, तब आपको क्लियर हो जाता है कि एक टॉपिक से कितना क्वेश्चन निकल कर आ सकता है, एक टॉपिक से कैसे कैसे क्वेश्चंस निकल कर आ सकते हैं और उसका जो है सिलेबस कवरेज कितना है। बहुत सारे लोगों का ये था कि सर अब जो CUET आ गया है तो क्या मुझे JNU के पेपर को सॉल्व करना चाहिए या BHU के पेपर को सॉल्व करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, क्योंकि सिलेबस जो है बहुत ही स्पेसिफिक हो गया है CUET का।
लेकिन अगर आप CUET के क्वेश्चन पेपर को और सिलेबस को अगर आप देखते हैं तो एक चीज़ आप देखिएगा कि अराउंड 5 टू 10 परसेंट ऑफ द question paper ऐसे हैं जो आउट ऑफ सिलेबस पूछे जाते हैं। अगर आप उन सिर्फ CUET के सिलेबस पे आ, अगर आप डिपेंडेंट हैं तो 75 में मान के चलिए कि आप 65, 60 तो 65 जो है आपके सिलेबस से पूछ लिया जाएगा। लेकिन वो 10 क्वेश्चन जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि जेएनयू जैसे इंस्टीट्यूशन में आप देखिएगा कि जहाँ पे सेकंड कट ऑफ लिस्ट आती ही नहीं है, तो ये उन लोगों के सिलेक्शन के चांसेस हाई हो जाते हैं जो वो 10 क्वेश्चंस को भी अटेम्प्ट कर पाएँ। और अगर आप इन सारे चीज़ों को कैच नहीं कर पा रहे हैं तो फिर सिलेक्शन के चांसेस जो है बहुत कम हो जाता है। तीसरा जो आपको एक जो बहुत बड़ा एडवांटेज हो जाता है कि पास्ट पेपर को सॉल्व करने से आपको ये पता चल जाता है कि आपकी प्रिपरेशन लेवल कितनी है। जो तीन स्टेज में काम होता है, पहला हो जाता है प्रिपरेशन, दूसरा हो जाता है रिवीजन और थर्ड हो जाता है इवैल्यूएशन। तो प्रिपरेशन वाला पार्ट जो है ये आपका प्रीवियस पेपर को सॉल्व करने से हो जाएगा। और इसीलिए आप देखिएगा कि अपार्ट फ्रॉम प्रीवियस पेपर्स फिर फाइनली जो यूजीसी नेट के geography के क्वेश्चन पेपर हैं तो ये सिंस 2004 आप लोग को प्रोवाइड किया जा रहा है। और ये सारे बहुत सारे पेपर्स होते हैं जिसको कि आप सॉल्व कीजिएगा तो शायद ही कोई ऐसा टॉपिक होता है जो आपका मिस होता है। इसके साथ ही आप यहाँ पे देखिएगा तो जो टेस्ट सीरीज भी हम लोगों ने प्रोवाइड किया है वो भी एक JMI की स्टैंडर्ड का प्रोवाइड किया है, DUET की स्टैंडर्ड का। तो ये पास्ट जो डिफिकल्टी लेवल होता था उसी तरीके से हम लोगों ने ये सारा टेस्ट सीरीज बनाया है कि यहाँ पे भी आपको उस डिफिकल्टी लेवल के बहुत सारे क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करने का मौका मिल जाता है। और यही कारण है कि बहुत सारे स्टूडेंट जो हैं जो CUET के लिए जो प्रिपरेशन कर रहे हैं वो एग्जाम ट्रेजरी की टेस्ट सीरीज को प्रैक्टिस करते हैं, क्योंकि you never know कि फाइनली जो फाइनल CUET का एग्जाम होगा उसमें किसी भी टॉपिक से जो क्वेश्चंस पूछे जाएंगे वो कौन से डिफिकल्टी लेवल का होगा। और जितनी भी ऑब्जेक्टिव टाइप एग्जाम्स होते हैं, एक चीज़ आपको तो हमेशा ही याद रखना है कि आप जितने ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन पेपर प्रैक्टिस करते हैं उतने ज़्यादा से ज़्यादा ही आपके सिलेक्शन के चांसेस इंक्रीज हो जाते हैं। पढ़ाई अपनी जगह है, प्रिपरेशन अपनी जगह है, लेकिन जितने स्टूडेंट ऐसे थे जो लास्ट ईयर जिन्होंने टेस्ट सीरीज नहीं लगाई तो उन्होंने अपने आप को इवेलुएट नहीं कर पाया कि जब भी किसी टॉपिक से क्वेश्चंस निकल कर आ रहे हैं तो आप उन सारे क्वेश्चंस को सॉल्व भी कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं। और इसीलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है कि आप जितने ज़्यादा से ज़्यादा टेस्ट सीरीज को लगाइए। इसके बाद वहीं पे अगर आप देखते हैं तो जो CUET का टेस्ट सीरीज है, ये CUET का टेस्ट सीरीज यहाँ पे 10 सेट ऐड किया गया, 5 सेट और ऐड किया जाएगा, तो टोटल मान के चलिए कि आपको 15 सेट्स का टेस्ट सीरीज मिलेगा। जो 5 सेट्स जो और हम लोग ऐड करेंगे उसका थोड़ा सा डिफिकल्टी लेवल इंक्रीज करेंगे, क्योंकि अगर आप हायर डिफिकल्टी लेवल के क्वेश्चन पेपर को सॉल्व कर पा रहे हैं तो आप आसान क्वेश्चन को भी सॉल्व कर पाइएगा। और जो टेस्ट सीरीज जो हम लोगों ने बनाया है, अगर आप इसके पूरे पैटर्न को देखिएगा तो वही उसी पैटर्न पे बनाया गया है जिस तरीके से CUET के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो पहले जो 25 क्वेश्चंस हैं वो जनरल सेक्शन के हो जाते हैं। अब जनरल सेक्शन अगर आप देखते हैं तो DU है और BHU है, इन सारे में आपको जनरल सेक्शन के मार्क्स भी इंक्लूड होंगे। लेकिन जो JNU का एग्जाम है उसमें एडमिशन के लिए जो है आपको जनरल सेक्शन के, अ, मार्क्स ऐड नहीं होंगे, सिर्फ आपके डोमेन स्पेसिफिक क्वेश्चंस पे जो आपने स्कोर लाया है उसी को ऐड किया जाएगा। इसीलिए आप यहाँ पे देखिएगा कि इसके बाद फिर जो है हम लोग उसी डिफिकल्टी लेवल पे, उसी पैटर्न पे, उसी पे सब कुछ बनाया है। तो, अ, जितने भी ऐसे स्टूडेंट हैं जो चाहते हैं कि, अ, टेस्ट सीरीज लेना है तो आपको कॉल या मैसेज करना on the number 8448878849। तो फटाफट इस नंबर पे आप कॉल या व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं और टेस्ट सीरीज का फ़ी कितना है, किस तरीके से आपको अवेल किया जाएगा, उन सभी चीज़ों के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन दी जाएगी। इसके अलावा भी, अ, एग्जाम ट्रेजरी की तरफ से ये किया जा रहा है कि अलग-अलग यूनिवर्सिटी में जहाँ पे भी MA Geography का डिपार्टमेंट है जो CUET के अंदर है, तो उन सब के बारे में भी इंफॉर्मेशन दी जा रही है। तो जितने न्यू हैं इस चैनल पे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और किसी भी टाइप की आपकी क्वेरी है तो आप अपने कॉल करके, मैसेज करके या वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अपने क्वेश्चन को पूछ सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर लें और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल भी दबा लें सो that जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट होता है वो सारा आपको मिलता रहे। So thank you and we wish you all the best.